Hey everybody, today we are going to learn about the characteristics of FOOTLOOSE INDUSTRIES. तो बेसिकली FOOTLOOSE INDUSTRIES क्या होती हैं? जिनका प्रोडक्ट एक जगह पर नहीं होता, जो बहुत सारी जगह से इक्विपमेंट्स को लेती हैं, उनको सेल करती हैं, बाय करती हैं, वो आपकी FOOTLOOSE INDUSTRIES होती हैं। ठीक है, तो उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, तो इसको हम एक बार देख लेते हैं। इसके लिए आपको हाईली स्किल्ड वर्कर्स चाहिए, क्योंकि ये एक पर्टिकुलर वर्क में, स्पेसिफिक वर्क में एफिशिएंट होती हैं। एंड ये एक स्मॉल लेबर्स को ही एम्प्लॉय कर सकती हैं, क्योंकि छोटा-छोटा काम करना होता है इनको, तो स्मॉल लेबर्स को एम्प्लॉय कर सकती हैं। बेसिकली वहाँ पर लोकेट होती हैं जहाँ पर ट्रांसपोर्ट कनेक्शंस अच्छे होते हैं एंड इनसे पॉल्यूशन नहीं होता। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि इनसे पॉल्यूशन नहीं होता। आई वाज जस्ट कंफ्यूज कि ओहो इनसे पॉल्यूशन नहीं होता, तो ये ध्यान रखना आप लोग, ठीक है। अब ये उन इंडस्ट्रीज़ के पास भी होती हैं जिनके लिए रॉ मटेरियल का काम कर सकती हैं, ठीक है। और ये माइग्रेंट्स को अट्रैक्ट करती हैं from the semi urban areas, okay. तो ये यहाँ पर जहाँ पर लोकेट होंगी वहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी अच्छी होनी चाहिए, क्लीन एनवायरनमेंट होना चाहिए, स्मॉल प्रोडक्ट्स को ट्रांसफ़र करती हैं तो ट्रांसपोर्टेशन अच्छा होना चाहिए, ठीक है। स्मॉल लाइट कंपोनेंट्स होते हैं इनके, हाईली स्किल्ड वर्कर्स होते हैं। होप आपको याद होगा, एक बार दो तीन बार पढ़ना हो जाएगा याद, ओके।